कमपार्टर आके बेटा हुआ, किराने वाला आके बेटा हुआ, दूद वाला आके बेटा हुआ, न्यूस्पेपर वाला आके बड़ी गुस्ता थी मिरको, जिंदगी में मिरको एक अख्रोस था, कि पैसे कमाने हैं, मुझसे लोग गुस्ते हैं, कि नायर साब फॉर्मिला क्य है यह success के पीछे formula क्या है simple बात है formula यह है अगर जिंदगी बनानी एंद नाम बनानी अशौरत कमानी है और अपनी चाहतों के आप से जिंदगी जीनी है जरोतों के आप से नहीं तो कहानी है एक newspaper vendor की turned part-time accountant turned in all full-time salesman turned India's biggest trainer and biggest inspirational speaker. मेरे नाम संतोष नायर है, born brought up in the city of Mumbai, मैंने अपना career चालू किया था as a newspaper vendor, घर-घर में जाके मैं newspaper डालता था, फिर उसके बाद मैं college में जाता था, दुपेर को accountant की नोकरी करता था और रात को tuition लेता था, इस तरह से जिन्दगी बीत रही थी, तब स्वामी नाथन अयर एक दिन मिला, मेरा जो बच्पन का यार है, उसने मुझसे पूछा करता क्या है, मैंने उसको कहानी सुनाई, उसने ये कहा कि ये जो नियूस पेपर का काम कर रहा है, वो कुल करनी, अपना गली का कुल करनी, पिछले 35 साल से कर रहा है, और उसने कुछ बड़ा काम नहीं किया, मरने के पहले उसके पाद एक, इनो, एक मोटर साइकल खाली थी, एक स्कूटर खाली था, और जो ये जो तू अकाउंटन का नुकरी कर रहा है, 400 रुपे तेरे को मिल रहा है, कल वो 500 हो जाएगा, अगले साल वो 600 हो जाएगा, उसके ले साल वो 700 हो जाएगा, इस तरह से 35 की तेरी जब हुमर होगी, तो ये जो टूशन ले रहा है, इसमें 100 रुपे मिल रहा है, दूसरे का 200 रुपे मिल रहा है, इस तरह से जिंदगी में तु बड़ा आदमी नहीं बनेगा, ऐसा स्वामिनातन अयर ने जब चहरे पे देखके बोला, तब मैंने ठान लिया कि कुछ करना तो पड़ेगा, तब आयर से मैंने पूछा करना क्या, उसने कहा, जिंदगी बनानी है, नाम बनानी है, शौरत कमानी है, चाहत अगर जिंदगी बनानी है, नाम बनानी है, शौरत कमानी है, और अपनी चाहतों के हिसाब से जिंदगी जी करने के पहले एक किसी टैनीस प्लेयर को टैनीस ख्यालने के पहले उसको कुछ मालूम नहीं था और इसलिए मैंने यह धान लिया कि अब ज़िनदगी नाम बनाने हैं और मैं बन गया एक salesman गया मैं युरेका फोप्स बुल के company में door-to-door salesman बनने के लिए और वहाँ पर reject हो गया एक होता है वो लोग select करते हैं अगर आप अच्छे हैं अगर आप reserve वो लोग reserve में रखते हैं अगर आप ठीक ठाक है और आपको reject करते हैं अगर आप एक दम बिल्कुल इनो घर-घर में जाके वो 18 किलो का suitcase लेके बेशने का काम मुझे जब देखा उन्होंने reject कर दिया फिर पता चला कि rejected candidates को लोग ले रहे थे तो हमारा number लग गया और इस तरह से मैं युरेका फोप्स में join किया as a frontline salesman 18 किलो का suitcase लेके घर-घर में जाता था और उस जमाने में युरे बहुस है immediate boss है वो आपको एक उड़िपी restaurant में लेके खाना खिलाता था अगर आपने 8 से 12 बारा या 15 के करीब बारा के करीब बेचा तो आपका regional manager आपको ले जाता था और बढ़िया सा restaurant में खाना खिलाता था और अगर आपने 14 या 16 बेज दिया तो अखिल मर्फत या हमारी company नहीं का you know managing director अपने standard 2000 rover car में उस जमाने का सबसे expensive गाड़ी में आके वो तुम्हें Jewel of India में ले जाता था और तुम्हें जो खाना चाहिए जो पीना चाहिए वो देता था तुम्हारे को इस तरह से मैंने 4th of October 1985 को Eureka 4 जॉइन किया 5 दिन के ट्रेनिंग के बाद 11 October को मैं नि क्लिनर बेचे उसके बाद 33 उसके बाद 36 उसके बाद 37 39 41 43 लेकिन मैंने जिन्दगी में कभी पिछले मेने से कम नहीं बेचा और फिर मैं बन गया group leader चार लड़के मेरे साथ थे उसके बाद मैं बन गया supervisor number one group leader बना number one supervisor बना number one salesman बना इंडिया का number one branch manager बना 140 branch managers में पहली बार Eureka Forbes में 200 sales हम ने किया था 300 sales हम ने किया था 400 sales हम ने किया था 500 as a branch manager हम ने किया था इस तरह से हमने record बनाए and in about eight and a half years 10 promotions I was the youngest fastest growing or richest employee in the history of Eureka Forbes और फिर मैं जॉइन किया real value ceasefire बोल के company वहाँ पर DGM था फिर GM बना उसके बाद मैं team productivity बोल के company में मैं वहाँ का vice president था और वहाँ का director बन गया इस तरह से मैं 15 साल नोकरी करने के बाद मैंने पिछले 19 साल पहले smart bowl के training company शुरू की और आज smart दुनिया की जानी मानी और बहुती powerful entrepreneur training consulting coaching company बन चुकी है मुझे याद है यह नो मेरा पहला income था 500 रुपय तब मैंने लक्ष रखा कि मुझे 5 जार मेने का कमाना है भागा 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 मैं 5 जार कमाया जब मैं 5 जार कमाता मैंने लक्ष रखा मुझे 50 जार मेने का कमाना है जब मैं 50 जार कमाता था मैंने लक्ष रखा कि मुझे 1 ल हजार, पचास हजार, पांच लाग दिन का मैं लेता था, तब मैंने कहा अब दिन का भी मेरे को काम नहीं करना, अब मुझे घंटे का पैसा चाहिए, और इस चरह से आज मैं एक या दो घंटे के लिए साड़े साथ से 9 लाग रुपिया लेता हूं, और आज मैं इंडिया का अ Sharp 32 लोगों में, फरक सिर्फ वितना है कि सक्कशने लोगों ने वो करने की आद़ टाली, जो एवरेज और नकूल लोगों को करने को अच्छा नहीं लगता, मुझे भी सुबह उटने को अच्छा नहीं लगता, आपको भी सुबह उट उटके, उट उटके, उटके, आपको भी पढ़ने की आदत नहीं अच्छी लगती है, मुझे भी पढ़ना अच्छा नहीं लगता लेकिन रोग दो घंटे पढ़के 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 पढ़ने की आदत डाली, इस तरह से चैलेंज लेने की आदत डाली, इस तरह से बड़ा सोचने की आदत डाली, इस तर किया क्योंकि मेरा दिमाग ने एक बात बैठ गया कि जब जब आप वो करेंगे जो आपको अच्छा नहीं लगता तब तब आपको वो मिलेगा जो आपको चाहिए और यह आपको एपको नाथ है जो आपको आपको लिखान नहीं लगता अर। समझ चुका हूँ कि हमारा जो फ्यूचर है वो हमारी आदते हैं जान बूच के अच्छी आदते अगर हमने डेवलप नहीं किया तो अंजाने में बुरी आदते लग जाएगी जान बूच के बड़ा सोचने की आदत नहीं डालोगे तो अंजाने में छोटा सोचने की आदत ल मुद्दा ये उठता है कि ये जुनून इसलिए पैदा हुआ क्योंकि आज से करीबन 35 साल पहले इनो मेरे इनो वहाँ पर जबती का नोटीस आ गया था मेरे गर में जबती का नोटीस आ गया था क्योंकि 18 मेने से हाउसिंग बोर्ड में हमने पैसा नहीं दिया है। कि ये इनौन पीस लेता था सो रुपे में 110 में बेशता था और किसी ने जूता लाया या साकी का वह 160 में लेता था 170 में मेरे ख्याल से वहाँ पर मेरा सेल्स का एक सोच मेरा पैदा हुआ और इस तर बड़ी बैन का शादी नहीं हो रहा क्योंकि पैसे नहीं है छोटी बैन का किराने वाला आकि बेड़ा हूआ ढूदु वाला आख़ा के बेटा हूआ की बड़ी गुस्ता थी मेरको जिंदिगी मेरकी मेरको अकरुस था कि पैसे कमाने है कैसे इस्ट भी करके इस्टेबार निकलना है और इसलिए स्वामी नातन अयर का वो स्टोरी कि अगर तुझे सेल्स में, सेल्स वो लाइन है जहां पर तुझे 5 शेयर चाहिए तो 5 शेयर मिलेगा, 10 जार चाहिए तो मैंने का 10 शेयर मिलेगा, 50 चाहिए तो 50 मिलेगा, 1 लाग चाहिए तो 1 लाग मिलेगा, 3 लाग चाहिए त हमारे effort के वज़े से और मैं कभी भी time and effort में नहीं believe करता हूं मैं result में believe करता हूं result is time and effort is not equal to money result is equal to money तो मेरा हमेशा ये दिमाग में था कि result को पैदा करने के लिए क्या किया जाए मैंने हमेशा लगातार अपने goal book को डालने की आदर डाली self improvement रोज रात को मैं लिखता हूं कि आज मैं जिन्दगी से क्या सिखा और मैं कैसे improve हो सकता हूं मैं लिखता हूं 21 day positive focus बोलके एक book कि आज मैंने positive काम क्या किये आज मैंने जिन्दगी से क्या study किया लगातार मैं पढ़ाई लिखाई करता हूं और मेरी जो माली हालत है उसको बदलने का मेरा एक प्रण रहा है और तब से लेके आज तक उसी प्रण पे लगा हुआ हूं तब से लेके से आज चक मैं continuously वही सब कर रहा हूं जो मुझे अच्छा नहीं लगता लक्ष मैंने तै कर दिया है date मैंने set कर दिया है और लगातार एक जुनूनी पागल के माफद जोश के साथ enthusiasm के साथ determination के साथ dedication के साथ जूटना बोलते हुए काम करते हुए मैं मैंनत करते हुए जब तक काम नहीं होता तब तक मैं घर नहीं जाता एक salesman की मेरी आदत थी कि जब तक मैं vacuum cleaner नहीं बेचूंगा घर नहीं जाओंगा मुझे यादे की guidance की ज़रोत थी ना motivation की ज़रोत थी ना push का ज़रोत था ना यादे मेरे को याद दिलाने की ज़रोत थी नहीं थी क्योंकि मैं professional बन चुका था मुझे नौकरी नहीं करनी थी मुझे एक sales professional बनना था आप कहां पर है आप क्या कर रहे हैं आपका background क्या है आपका father अजर कौन है आप literature है illiterate है आपको पढ़ाई आपने की नहीं की आप सब लोग जो मेरे को सुन रहे हैं आपको सब मकाम पर पहुंच सकते हैं उस बलंदियों पर पहुंच सकते हैं लगातार आपको अपने आप में विश्वास करना है अपने काबिलियत व्श्वास करना और लगातार अपनी काबिलियत को अपग्रेड करते रहना है किताबों के तुरू audio के तुरू videos के तुरू अच्छे training program अच्छे गुरुओं के थुरू, अच्छे दोस्तों के थुरू, यह सब चीज़े अगर आप करेंगे, तो आप भी जिंदगी में बहुत जोशीले इंसान बनेंगे, और आप एक रोल मॉडल बनेंगे, और एक ओडिनरी आदमी से आप एक एक्स्ट्रॉडनरी आदमी बन जाएंगे, और सब्सक्राइब केजिए जोश टॉक्स को